Hello students, welcome in chemistry class, मैं Dr. Sylvie Sir, आज का हमारा वीडियो बहुती special students, जो town 1 exam सोने हैं board के, उसमें OMR seat को कैसे fill किया जाएगा, और उसके important instructions को आपको इजी तरह की से समझाया जा रहा है, और उसके instructions अपन इस तरह से देखेंगे, तो देखिए instructions to fill the OMR, students, board ने एक sample OMR दिये, उस sample OMR कैसे fill करना है, और उसका आपको एक example के साथ में बताया जाए किस तरह से fill करना, पहले उसमें जो fillings है, कुछ OMR सिध्यान से देखिए, आपको class और sections देना है, और उसके बाद में आप देखेंगे उसके अंदर, roll number आपका आजाएगा, और उसमें admit card मिल जाएं के name, और उसके बाद में आपको candidate name लिखना है, fatherst name लिखना है, और उसके बाद school code जो है, वो भी आपको यहाँ पी school name के शाथ में mention करना है, तो यह तो कुछ जरूरी चीज़े जो आपको fill करनी है, with help of admit card exam के अंदर, और उसके बाद में इस side में आपको जो है, ठीक है, question paper code, आपको जैसी question number मिलेगा, उसमें question paper code होगा, वो भी आप उसमें fill कर देंगे, और उसके बाद में, यह सारी entry और even सारी entries होगी, उसमें ध्यान रखना है, sample, और इसमें only use blue and black ball point pen, याद रखना, students, pencil use नहीं करनी है, वो unfair means में count होगा, इसलिए आपको इस बाद प अब यहाँ पे जो आपको इस box में निकरा है, यह example देगी, जब आपको इस circle dark करेंगे, तो उस circle में कोई भी आप symbol नहीं देंगे, यानिकि simply उसको complete dark करना है, जैसे for example, आपका अगर इतना सा circle है, तो उस circle में आपको कोई design नहीं बनानी है, उसको completely आपको pen से जो है, पूरा का पूरा dark कर देना है, कोई भी design नहीं रखनी है अंदर, simply उस circle को पूरा blue या black ball point pen जो है, उससे complete dark कर देंगे, उसको half नहीं रखना, आप ऐसा यह complete dark circle होगा, आप उसको आदा नहीं करेंगे, जिस तरह से आपको side में correct method दे रखा है, तो जैके first question जैसे complete dark, complete dark करना है, अंद किसी तरह की design या उस तरह का कुछ भी नहीं होना चाहिए, complete dark, simple सा ध्यान रखिए, अब students आगे बढ़ते हैं, अपर इसके अंदर, यह जो questions attempt करेंगे, वो casing होगा, तो उसके instructions जो नहीं वो ध्यान से देखिए, कुछ short आपको meaning बखाये जा रहे है, there is a space for answering 60 questions in OMR, students अब आप OMR को देखेंगे, तो उसमें आपको, जैसे 1, 2 आपको इसमें 15, इस तरह से आगे सागे number मिलेंगे, और maximum जो यहाँ पे जो 60 आपको circle list के अंदर, question number के अंदर मिलेंगे, space जो हो गया, OMR के अंदर, अब इसमें ऐसा हो सकता है, answer given after maximum question number will not be evaluated, इसका meaning यह है students, कि अगर आपके म मान लीजी आए, example के तोर पे, और इसमें से आपको जो है, option मिला करके 45 attempt करना है, suppose आपको, okay, 45 attempt करने, अब इसमें 45, यहीं कि आपको 45 question ही इसमें attempt दिखाने है, अगर आप extra question करेंगे, 60 में से मान लीजी आपने 47 कर दिए, तो आपके 2 questions evaluate उसमें नहीं होंगे, तो आपको extra न करना है, जितना question में maximum attempt कर गया है, आपको उतने ही attempt करने है, next बहुत important instruction ज्यान से शुनना है, if से से कोई example है, 45 questions are there, so can't change question 46 to 45, अब मान लीजी किसी candidate को, यह आ रहा है कि वो 45, 46 पे जो question उसको 46 पे attempt करना, आप उसको अपने मर्जी से 45 नहीं बनाएंगे, अगर को 60 मान लीज इसके अंदर 48 गता, 48 को 45 नहीं बनाएंगे, जो चहाँ पे है, उसको उसके आगे ही attempt दिखाना है, इस बात का ध्यान रखना है, तो यह इसका meaning है, next देखेंगे, आप point number 4 में, for given, giving answer, for circle are given, इस ट्यान से देखिए, आपको एक साइड में को question, यह OMR को मैंने जून करके, यह आपे draw किया, यह जो आप question, उसमें देखो इस तरह से, उपर जो लिखा वो question number है, question number 1, 2, 3, 4, यह आपका 60 तक आजाएगा पूरा, और उसके बाद में response आप देखें, तो circle देखें, small A, B, C and D, यह 4 circle आपको, जो options होंगे, आपके 5 questions के अंदर 4, वो option इस तरह यह response के उसके बाद, जो star part आ रहा है, यहाँ पे यह जो box है, इसमें आपको इन में से कौन सा circle किया, A, B, C, D में से वो option आपे mention करेंगे, और star है, जो आपको दिख रहा है, यहाँ पे जो वापस उसी question number को circle form में है, यह आपको तभी circle करना है, जब वो questions attempt नहीं किया हो, अभी देख question number one attempt में है, माल लीजी आपका answer, जो है students, वो C answer right आया, ओके, तो आप सिरफ C answer को जो है, वो circle को dark कर देंगे, तो यह आपका circle dark हो गया, C point को, ठीके, तो C वाला option इसमें आपको, जो choose किया है, वो आप circle dark कर देंगे, ठीके, for answer, next क्या करना, वो देखिए, with circle, a box is given, ज्यान रखिए, इस circle के just बाद में, यह जो option से response, उसके just बाद एक box दे रखा, इस box में आपको, वो option mention करना है, compulsory, ज्यान रखिएगा, सबसे important है, must mention, यहाँ पे, तो वो C आपको यहाँ पे mention करना है, जैसे आपने C पे circle किया, तो यहाँ पे आपको C option लिखना है जहाँ रखिएगा इस ट्यूंट सी, correct option should be given, after box, again a circle is given with question number, darken it, if the question is not attempt, इस्टूरेंट अब ध्यान से देखिए, suppose, आपको question number 2 attempt नहीं करना है, ठीके, तो question number 2 suppose आपने attempt नहीं किया, ठीके, तो उस cases में आप क्या करेंगे, इस question number के आगे, आप ध्यान से देखिए, को last में एक आपको एक circle मिल रहा है, इस circle को round कर देंगे, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ जिस questions को आपको attempt नहीं किया है, उस questions के लिए इस circle को dark करना है, तो यह question number repeat है, बस उस circle में दे रखा है, तो यह question आपका treated as not attempted, तो यह आपका not attempted की तरग treat होगा, तो यह इसमें ज्यान रखना है, उस दौरान आपको इन में कुछ नहीं करना, box वगरा में, या सरके दापने, अगर वो question आपने नहीं किया है, तो given question number, darken it if the question is not attempted, next instruction तो ज्यान रखना है, इसके अदर वो है, the response has to be returned in box, बहुत जरूरी है, यह जो box है, इसमें response आपको लिखना जरूरी ह as it will be treated as final, students, यहाँ पे यह हो सकता है कि यहाँ पे आपने मालो circle में कोई mistake कर दी, लेकिन final answer जो treat होगा, यह ध्यान रखना, इसलिए circle के बाद भी आप रुख सकते, लेकिन question in between time जब भी आपको मिले, तो final जब आप confirm answer हो जाए, यही मेरा answer है, तो उसमें यह जो answers यहाँ पे एगा, so as it will be treated as final answer, यह ध्यान रखनी, इसलिए यह जो star वाला box है, यह बहुत important है, उसके बाद में देखिए, if the box is empty and circle is darker, अगर आपने box खानी छोड़ दिया, जैसे मान लीजे, suppose is question number 3 का, be option correct था, यहाँ पे आपने circle कर दिया, completely, यह circle कर दिया, लेकिन आपने box में students कुछ इसलिए लिखा यहाँ पे, यह खाली रह गया box, तो उस case में क्या होगा, तो darken it will not considered as question attempted, ज्यान रहेगा instant, आपके circle से जादा important है box है, तो darken भी करना box भी करना है, इसलिए इसको blank नहीं छोड़ना है, इस बात का ध्यान रखना इस तार के अंदर, क्योंकि यह final answer वाना तो darken के साथ साथ में इस box का भी ध्यान रखे, हाँ, इसमें जो question not attempt करना, उसमें फिर सीधा last होगा, question number dark होगा, यह ध्यान रखना इस case में, next, if the circle is not darkened, and the response is given in box, अब आप कही बार बहुत जल्द बाजी में, यहाँ पी कोई, just suppose आपको question number 4 आपने attempt किया, ठीके, और question number 4 मे यहाँ पे आपने option A माल लीजिये, right, और यहाँ आपने mention कर दिया option A, लेकिन आपने यहाँ पे कहीं पे भी जो है, वो circle नहीं किया dark, लेकिन box में आपने लिख दिया है A, option A, तो इसका क्या mean होगा, तो वो यही कह रहा है, if the circle is not darkened, and response is given in box, it will be considered as question attempting, तो अब आप इसको य यहाँ पे mark कर दिया है, बले ही उसमें आपने circle dark नहीं किया, तो यह question as attempted माना जाएगा, as attempted question has been attempted माना जाएगा, जो यहाँ circle आते हैं सामने respective, उस पे darken में not attempted होता है, तो यह instruction इसमें ध्यान रखना है, okay, now, if all three, that is four circle, पहना जो part आ रहा है, यह part part one, यह कहलाता है part two, यह कहल आता है part three, तो आप देखिए, क्या देखा, if all three, that is four circle, अगर यह four circle है, पहले box, उसके बाद में आपका box वाला part आ रहा है, and last circle are left blank, अगर आपने यह भी blank रख दिया, यह भी blank रख दिया, इस पे भी आपने कुछ नहीं किया, सिर्पूरा blank छोड़ दिया, completely, okay, यहाँ पे भ blank हो गया, इस तरह से अगर आप blank छोड़ देंगे पूरा, so the question will not considered as attempted, तो अगर आपने पूरा ही blank छोड़ दिया, all circle blank छोड़ दिया, box blank छोड़ दिया, आगे भी आपने कुछ नहीं किया, तो वो आपका जोगा not attempted माना जाएगा, यहाँ रखिएगा, not attempted माना जाएगा, यह complete करेंगे, जब आपका student, सारे सरकी, जितने questions आपके maximum attempt किरने थे, उस instruction के account पे आपने attempt किये, उसमें इस बात का भी ज्यान रखना है, आपको जिस question के आगे, जो सरकील है, किसी question का number आप modify नहीं करेंगे, जो जिस question में, जैसे मान लीजिए, आपका 25 तो 25 पहीं आएगा, ठी तो 50 है, तो 50 है, जो 56 आपने attempt के तो 56 पहीं आएगा, तो इस तरह से respective जो questions उसका answer, उसी के relevance आपको रोग के अंदर देना है, यह ध्यान रखना है, इसलिए, वो question number आपका fix रहेगा, ओके, तो यह आपके total जो है, brief instruction इस तरह से given है, कि आपको OMR कैसे fill करनी है, correct, ताकि उसमे candidate को एक line लिखी हुई है, I confirm that the particular given above are correct, यह आपको अपनी handwriting में यहाँ पे लिखनी है, और फिर candidate अपने signature कर देगा, तो डिकलेट हो जाएगा कि यह OMR सीट आपकी complete हो गई है, तो इस तरह से students, जो top 1 exams आ रहे हैं, उसमें आप इस तरह से OMR सीट को एकदम carefully fill करिएगा, क्योंक और हमारे के अंदर आपको complete और बिल्कूल से पूली अच्छे से आप इसको feel करेंगे, thank you for joining और जादा से जादा इस instructions को share करें, like करें, subscribe करें हाँ, और students हमारे chemistry से चैनल पे, chemistry का complete syllabus term 1 examination का उस पे uploaded है, which chapter wise सारे वीडियो recorded है, practice question भी है, MCQ के किस तरह से questions अट्रूंड करें, तो आप हमारे इस चैनल को subscribe करिए, आपको time to time instruction मिलते रहेंगे, और आप यहाँ पे वीडियो lecture देख करके, इसका benefit उठा सकते हैं, और marks का, अच और माकस अटन टेकर्सक्ते बैंकिव